Hello everyone, welcome to IAS PCS by Aspirants. दोस्तों, आने वाले समय में SCIENCE AND TECHNOLOGY में बहुत कुछ हो सकता है और उसका एक आप देख सकते हैं व्यू इस Indian Express के explained series से। इस explained series का टाइटल है विदाउट sperm और Egg how scientist grew whole model of Human Embryo. अब ये इंग्लिश मीडियम हो आप या हिंदी मीडियम हो, दोनों के लिए ये आर्टिकल काम के हैं और आपको ये पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जी ट्वेंटी की बहुत सी बातें चल रही हैं, उस बीच में ये एक आर्टिकल है जो छूटना नहीं चाहिए। GS PAPER 3 SCIENCE AND TECHNOLOGY के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो बात करते हैं इस न्यूज़ की। इस न्यूज़ में क्या है कि साइंटिस्ट जो हैं, इसराइल के कोई एक साइंटिस्ट की टीम थी, उन लोगों ने लैब में बिना किसी Egg या sperm के लैब में Human Embryo का डेवलपमेंट किया है। सक्सेसफुली उन्होंने ग्रो कर लिया है Human Embryo, मतलब मानव भ्रूण बिना किसी शुक्राणु या अंडाणु की सहायता से उन्होंने डेवलप किया है। अब ये बात करते हैं कि सबसे पहले कि ये करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, क्यों Human Embryo को लैब में डेवलप करना है। तो देखिए, इसकी बहुत सारी चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये है कि जब आप Human Embryo को एक लैब में डेवलप करेंगे तो उस डेवलपमेंट के दौरान क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, कैसे रिएक्शंस हो रहे हैं, उसको आप स्टडी कर पाएंगे। और अगर आप उसको स्टडी कर पाएंगे तो आप ये भी देख पाएंगे कि किस सेल में या किस तरह के रिएक्शन की वजह से क्या डिस्टर्बेंस हो रहा है, किस तरह की बीमारी हो सकती है आने वाले बच्चे में। एक तो ये बात है। अब यह है क्या कि एक कंप्लीट मॉडल है 14 दिन के Human Embryo का जो कि इन लोगों ने डेवलप किया है। ऐसे ये पहला मॉडल नहीं है, 6 मॉडल इसी साल चर्चा में रहे हैं, लेकिन ये वाला जो मॉडल है ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है कि ये जो इसकी असेंबली हुई है, जो नए नए सेल्स बनने शुरू हुए हैं, वो यहाँ देखने को मिलता है कि Human Embryo के ग्रोन स्टेज के जैसा है। पहली बात। अब मैं आपको यहाँ अंडरलाइन करके दिखाता हूँ, वो समझिएगा। Stem cells and chemicals, a small portion of which was able to spontaneously assemble to form different types of cell that form the fetus, those that provide nutrients to the fetus, cells that lay out of the plan for development of the body, and cells that create structure like placenta and umbilical cord to support fetus. मतलब प्लेसेंटा का डेवलपमेंट भी यहाँ देखा गया है, ये जो लैब में ग्रो किया गया है। जो प्रॉब्लम है वो ये है, इसमें इस रिसर्च में प्रॉब्लम ये थी कि 1% of the mixture actually assembled spontaneously. मतलब स्पॉन्टेनियसली अगर बात करें, तत्कालिक तुरंत बात करें, जो तेज़ी से हुआ वो 1% ही डेवलपमेंट इस मिक्सचर का देखने को मिलता है, लेकिन इसलिए इसको हम बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं मानते हैं। अब बात यह है कि एम्ब्रियो के इस मॉडल्स की ज़रूरत क्यों है, रिसर्च पर्पज के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है। तो देखिए, There is no way for scientist to ethically research the early stages of the development of an embryo as it is difficult to study it after it implants in the uterus. एक बार यूट्रस में अगर एम्ब्रियो इम्प्लांट हो गया तो इसको एथिकली भी सही नहीं होगा पढ़ना और उसके बारे में होगा नहीं। अब ये रिसर्च क्रूशियल क्यों है, रिसर्च इंपॉर्टेंट क्यों है? रिसर्च इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अर्ली टाइम्स में जब फीटस का डेवलपमेंट हो रहा होता है, सॉरी एम्ब्रियो का जब डेवलपमेंट हो रहा होता है, अर्ली एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंटल स्टेज में बहुत सारा मिसकैरिएज हो जाता है। उस मिसकैरिएज को अंडरस्टूड करने के लिए कि इनिशियल स्टेज में ऐसा क्या रिएक्शन हो रहा है, ऐसा क्या हो रहा है कि मिसकैरिएज हो जा रहा है, एक तो ये समझने में फ़ायदा होगा। दूसरा क्या है कि कुछ एम्ब्रियोज जो हैं वो नॉर्मली डेवलप करते हैं, प्रॉपर जेनेटिक कोड को वो रिटेन कर लेते हैं, और कुछ में ऐसा होता है कि वो डेवलप नहीं हो पाते हैं। इसके बारे में समझ विकसित होगी, और अगर इसके बारे में समझ विकसित होगी तो आईवीएफ जो है, इनविट्रो फर्टिलाइजेशन जो टेक्निक है, जिसको हम टेस्ट ट्यूब बेबी बोलते हैं, उसके बारे में रिसर्च ये फ़ायदा देगा और वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी, ये क्लियर हो जाएगा। एक तो बात ये है। लेकिन अब इसमें खास बात यह है कि can lab grown embryos be used to get pregnant? क्या एक एम्ब्रियो अगर लैब में डेवलप किया जा रहा है बिना sperm और Egg के, तो क्या उसका इम्प्लांट किसी औरत के शरीर में किया जा सकता है? क्या किसी को प्रेग्नेंट उससे बनाया जा सकता है? तो इसका जवाब है नहीं। इसका जवाब नहीं क्यों है कि एक तो पहली बात एथिक्स की बात आ जाती है। एथिकल वे में अगर आप सोचिए तो लैब में बनाई हुई चीज़ को वो भी बिना sperm और Egg के, एक तो प्रकृति के साथ छेड़छाड़ हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि इस तरह का डेवलपमेंट जो है वो एथिकली भी सही नहीं माना जाता है। अगर सही हो भी गया कभी आगे चल के तो एक तो इकोनॉमिक खर्चा ज़्यादा आएगा, दूसरी बात एथिकली इंपॉर्टेंट नहीं माना जाता है। अब ये चौदह दिन के अंदर ये जो एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होता है लैब में, ये चौदह दिन के अंदर इसको समाप्त करना होता है, क्योंकि उसके बाद ऐसा माना जाता है कि वो फिर एक इंडिविजुअल में डेवलप होने लगेगा, तो फिर एथिक्स की बात आ जाती है कि फिर उसको समाप्त कैसे किया जाए। एक तो ये बात है, तो चौदह दिन आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की कि आखिर ये डेवलपमेंट होता कैसे है। तो दोस्तों ये जो डेवलपमेंट होता है लैब में, ये स्टेम सेल्स की सहायता से होता है। जब आप सेल्स पढ़ते हैं तो बहुत तरह के सेल्स पढ़ते हैं। एक आप रिप्रोडक्टिव सेल्स पढ़ते हैं, एक आप बॉडी से संबंधित सेल्स पढ़ते हैं डेवलपमेंट वगैरह के। तो स्टेम सेल एक इस प्रकार का सेल होता है जो हमारे प्लाज्मा, हमारे ब्लड में ही वो डेवलप होता है। अब स्टेम सेल के बारे में खास बात है कि ये कई तरह के स्टेम सेल्स होते हैं। एक होता है टोटीपोटेंट स्टेम सेल। ये जो पहला वीक होता है जब बच्चे का डेवलपमेंट, जब एम्ब्रियो का डेवलपमेंट हो रहा होता है, तो जो पहला वीक होता है उस वीक में ही ये स्टेम सेल मिलता है।
अब ये जो स्टेम सेल है, इसकी फंक्शन इसका ये है कि ये अलग-अलग तरीके के सेल्स में डिवाइड हो सकता है। स्टेम सेल्स के लिए आपने पढ़ा होगा स्टेम सेल थेरेपी भी होती है। स्टेम सेल थेरेपी क्या होती है कि कोई किसी को ऐसा असाध्य रोग हो गया जो कि क्योर नहीं किया जा सकता है और उसके सेल्स वगैरह के डेवलपमेंट नहीं हो पा रहे हैं, तो उसकी बॉडी से जो स्टेम सेल होता है वो तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होता है, उस समय निकाल लिया जाता है, जन्म के कुछ दिन बाद उसको निकाल लिया जाता है, और वो जो स्टेम सेल होता है उसको एक स्टेम सेल बैंक में रखा जाता है, फिर ज़रूरत पड़ने पर उसकी यूज़ की जाती है। आप इसको एक बार डिटेल में पढ़िएगा, स्टेम सेल क्या होता है, स्टेम सेल थेरेपी क्या होती है, तो ये बात आपको क्लियर हो जाएगी। तो वो जो टोटीपोटेंट स्टेम सेल होता है वो बहुत ही डाइवर्स सेल्स में डिवाइड हो सकता है, अलग-अलग फंक्शंस कर सकता है। अब ये आर्टिकल उसी को समझ में आएगा जिसकी बेसिक क्लियर होगी स्टेम सेल के बारे में, जिसकी बेसिक स्टेम सेल के बारे में क्लियर होगी वो इसको ज़्यादा अच्छे से समझ पाएगा। तो ये एक बार आपको स्टेम सेल पढ़ना है जाके घर पे, घर पे मतलब आप घर पे ही होंगे, <laughs> आपको पढ़ना है। अब क्या है, what have these model shown about the early stages of development. इस मॉडल ने क्या बताया? इस मॉडल को इसराइल की टीम ने किया, विकसित किया, और उन्होंने पाया कि सम टाइम मतलब कभी-कभी कोई एरर जो डीएनए के डुप्लीकेशन के समय अराइज हो जाती है उसको समझने का इनको मौका मिला। जब डीएनए बनता है तो डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, डुप्लीकेशन मतलब डुप्लीकेट डीएनए, अपने आप को डीएनए रेप्लिकेट करता जाएगा, एक डीएनए, दूसरा डीएनए, तीसरा डीएनए। तो उस समय में कुछ गलतियां, कुछ एरर हो सकती हैं जो कि आगे बच्चा जो होगा उसको खतरा हो सकती है, या फिर मिसकैरिएज के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके बारे में बताया है। तो यहाँ से आप इस आर्टिकल को एक बार पढ़िएगा, why sometimes one of the daughter cells receives too many और टू फ्यू क्रोमोसोम। किसी किसी डॉटर सेल में बहुत ज़्यादा क्रोमोसोम हो जाए या बहुत कम क्रोमोसोम हो जाए तो ये भी दिक्कत होती है। तो रिसर्चर्स इसके बारे में एज्यूम करते हैं, इसके बारे में स्टडी की गई। कुल मिलाकर क्या है इसका मैं एक लाइन में बताता हूँ। विदाउट sperm और एक साइंटिस्ट ने एक Human Embryo डेवलप किया। इस डेवलपमेंट को आप 14 दिन से अधिक नहीं रख सकते हैं, 14 दिन के लिए ही किया जा सकता है। इसको किसी भी वुमेन के वोम्ब में ट्रांसप्लांट नहीं किया जा सकता है। इसका तब फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा है कि अर्ली स्टेजेस में एम्ब्रियो का डेवलपमेंट कैसे होता है वो समझ पाएंगे। जो डीएनए का डुप्लीकेशन होता है उसको समझने में आसानी होगी। तीसरा फ़ायदा होगा कि इनविट्रो फर्टिलाइजेशन पद्धति से, यानी कि जो टेस्ट ट्यूब बेबी वगैरह होते हैं उनके संबंध में बहुत सारी जानकारियां समझ में आएंगी कि कैसे क्या-क्या करना है, मिसकैरिएज कैसे हो जाता है, ये सारी बातें इससे समझ में आएंगी। कुल मिलाकर प्रैक्टिकल पर्पज के लिए ये केवल ही केवल और केवल स्टडी पर्पज के लिए ही है, इतना आपको समझना होगा। जी ट्वेंटी के बहुत सारे न्यूज़ हैं, एक बार आप आज के न्यूज़पेपर पढ़िएगा, लेकिन एक्सप्लेन सीरीज़ का ये आर्टिकल आपको पढ़ना चाहिए और न सिर्फ पढ़ना चाहिए बल्कि स्टेम सेल्स के बारे में जानकारी भी लेनी चाहिए। Thank you so much.